हेलो बच्चों, अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे। जैसा कि हमने कहानी में बताया था, आरिफ और सलीम। देखो, ये आरिफ है, सलीम है, ये उनके अब्बू जान है। अब ये उर्दू कहानी है तो यहाँ पे पिताजी को अब्बा जान कहा जाता है और मम्मी को अम्मी जान। तो इस प्रकार से ये उनके अब्बू हैं, ने पापा हैं। अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे। पिछली कहानी में हमने पढ़ा था कि कभी दादी, कभी मम्मी, कभी भाई, कोई ना कोई उन बच्चों को खेलने नहीं देता था। कोई बाहर भगाता तो कोई अंदर भेजता। तो इस प्रकार से बच्चे परेशान हो जाते थे कि आखिर हम खेले तो कहाँ खेले, क्या करें। दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीब सोचा करते। तरकीब यानी योजना। उन दोनों से तो सारे घर को दुश्मनी हो गई थी, लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में, खिदमत यानी सेवा, खिदमत में एक दरख्वास्त पेश की। दरख्वास्त यानी अर्जी। एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। अब वो दोनों सोचने लगे कि क्यों ना हमें कोई ऐसा उपाय, ऐसी कोई तरकीब सोचना चाहिए कि जिससे हमारे ऊपर ये जो पाबंदियाँ लगी है, ये जो रोक टोक लगी है, उसे हम बच निकले या हम अपनी मन मर्जी के अनुसार खेले कूदे, अपना काम करें। वो कहते हैं कि हम, हमारे खेलने से, हमारे काम से तो जैसे घर वालों को दुश्मनी हो गई है। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक दिन एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में, खिदमत यानी सेवा में। बच्चों, जैसे ये बात आप पे भी लागू होती है, जैसे मान लो आपको अपने मम्मी या पापा से कुछ चाहिए तो आप कैसे उनके साथ पोलाइटली एकदम बिहेवियर करते हो, कैसे अपने मम्मी पापा की तारीफ़ करते हो और अपनी बात को मनवाने के लिए एकदम आज्ञाकारी बन जाते हो ना। तो वैसे ही यहाँ पे ये दोनों यानी सलीम और आरिफ देखो किस तरीके से अपने अब्बा जान को यानी समझाने में लगे हैं। तो अब्बा की खिदमत में एक दरख्वास्त पेश करते हैं। एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दे दिए जाए। वो कहते हैं कि हमें एक दिन के लिए, जैसे आप बड़े लोगों के सारे अधिकार हैं वो हमको दे दो और आप सब छोटे बन जाएं, यानी आप हमारी जगह ले लें और हम आपकी जगह ले लें। अब्बा जान अब क्या कहते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है उधम मचाने की। उधम मचाना यानी शोर करना। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई, लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे कि न सिर्फ मान गए बल्कि यह इकरार भी कर बैठे कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। <clears throat> तो उन दोनों की बातें सुन के अम्मी जान बोलती कि कोई ज़रूरत नहीं है इस तरीके से शोर मचाने की।
अम्मी ने अपने आदत के अनुसार बच्चों को डांटा, लेकिन जो उनके अब्बा जान थे वो पता नहीं किस मूड में थे, ने कैसे बहुत ही अच्छे मूड में थे शायद वो, इसीलिए वो अपने दोनों बच्चों की बात को मान गए। इकरार करना यानी मानना, मान गए और उन्होंने कहा कि ठीक है, कल दोनों को हर किस्म के यानी हर प्रकार के अधिकार मिल जाएंगे, अर्थात बड़ों के अधिकार आपको मिल जाएंगे और आपके तरह हम छोटे बन जाएंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिंझोड़ डाला, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अब यहाँ से पार्ट जो है वो कहानी में बदलाव आ रहा है। अब ये जो दोनों बच्चे हैं वो बड़े हो गए, यानी वो अम्मी अब्बू का रोल प्ले करेंगे और जो अम्मी अब्बू दादी है वो छोटे बच्चे बन जाएंगे। तो अभी सुबह हुई भी नहीं थी, सुबह होने में टाइम था, लेकिन आरिफ ने अभी से अपना हुक्म चलाना शुरू कर दिया और अम्मी को झिंझोड़ डाला और उसने कहा, अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। अब हम आगे की कहानी पढ़ेंगे। ये देखिए अम्मी, अम्मी ने चाहा एक झापड़ रसीद करके सो रहे, मगर याद आया कि आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। झापड़ रसीद करना है ना चाटा मारना। बच्चों, जब आप बहुत गहरी नींद में और आपको कोई उठाने की कोशिश करे और जबरन उठाए तो कभी-कभी लगता है ना एक झापड़ आगे वाले को मार दे, तो वैसे ही अम्मी को लग रहा था कि एक झापड़ रसीद कर दिया जाए, लेकिन उन्हें अचानक से याद आया, अरे आज तो हमारे सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। फिर दादी ने सुबह की नमाज़ पढ़ने के बाद दवाएं खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया। बच्चों, जिस तरीके से हम हिंदू धर्म में, कोई भी धर्म में आरती करते, आराधना करते, पूजा करते, तो वैसे मुस्लिम धर्म में जो प्रार्थना करते उसे नमाज़ पढ़ना कहते हैं। तो दादी ने सुबह नमाज नमाज़ पढ़ी और उसके बाद उन्होंने अपनी दवाएं ली और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया। बादाम बच्चों आपको पता होगा ना, एक ड्राई फ्रूट्स का नाम है। हरीरा पीना ने एक प्रकार से बादाम को पीस के उसका दूध में दूध में डाल के उसे बनाया जाता है। तो आरिफ ने उन्हें रोका, तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए। अब जैसे ही दादी हरीरा पीना शुरू कर रही थी तो आरिफ ने रोका, तौबा है दादी, कितना हरीरा पिएगी आप, इतना पिएंगी तो पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए।